ताजनगरी वासियों के साथ साथ ताजनगरी से गुजरने वाले लोगों के लिए भी आगरा नगर निगम ने एक नई मुहिम शुरू कर दी है। इस वक्त हमारे बीच में नगर आयुक्त अरुण प्रकाश मौजूद हैं। हम उनसे जानेंगे किस तरीके की जो एक मुहिम है, जो एक व्यवस्था है, वो किस तरीके नगर निगम प्रशासन द्वारा शुरू की जा रही है, उनके कर्मचारियों के लिए, जो ताजनगरी वासी हैं उनके लिए, या जो ताजनगरी से लोग जो गुजर रहे हैं अपने गंतव्य तक पहुँचने के लिए, उन तक के लिए सर क्या कुछ एक व्यवस्था है जो पूरी जो हर एक जनमानस को पहुँचा जाने का नगर निगम प्रशासन द्वारा काम किया जाएगा?
देखिए कल जो दिल्ली से जो लोग चले हैं वो आगरा से गुजर रहे हैं, उनको विभिन्न स्थानों पर जाना है। चूँकि आगरा एक ऐसा ज़िला है जो राजस्थान के बॉर्डर से भी और एमपी के बॉर्डर से भी और हरियाणा के बॉर्डर से भी जुड़ता है। ऐसी स्थिति में हम लोगों ने व्यवस्था की है जिला प्रशासन के सहयोग से। पूरा जितने भी पॉइंट्स हैं, टर्मिनल पॉइंट्स हैं, उन जगहों पर टॉयलेट और टैंकर, पानी के टैंकर और कुक्ड फूड की व्यवस्था की है, ताकि जो भी माइग्रेंट्स हैं, जो जिनको जहाँ जाना है वो सोशल डिस्टेंसिंग में रह कर के इन चीज़ों का इस्तेमाल कर सकें और जैसे जैसे बसें मुहैया हो रही हैं वो अपने अपने गंतव्य को सुचारू रूप से जा सकें। तो ये व्यवस्था हम लोग कर रहे हैं और इसको मॉनिटर भी कर रहे हैं ताकि इसमें कोई पैनिक ना हो और सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन हो सके।
सर, हम जानना चाहेंगे कि जो व्यवस्थाएँ जो कही गई हैं, जो मोबाइल टॉयलेट लगाए गए हैं, पानी के टैंकर लगाए गए हैं, वो सर अगर हम उसकी काउंटिंग की बात करें तो सर वो कितने हैं और कितनी तादाद में, और आगरा भर में कित कितना जो स्थान है किन किन स्थानों पर लगाए गए हैं?
देखिए, ये हमारे जो टर्मिनल पॉइंट्स हैं ये लगभग बारह हैं और बारहों जगह पे हमने डिप्लॉय किया है। सिटी के अंदर तो हमारे जो अस्थायी प्रकर प्रकृति के हैं वो है, वो संचालित है ही हैं। जो मोबाइल टाइप की जो जगह हैं वो बारह जगहों पे हमने डिप्लॉय किया है।
इसकी साफ सफाई की व्यवस्था को लेकर अगर हम बात करें तो किस सैनिटाइज किया जा रहा है, क्या कुछ व्यवस्था?
इसमें बारह अलग अलग टीमें जो सैनिटाइजेशन के लिए उसी स्टेशन हैं वहाँ पे, और वहाँ एक सफाई निरीक्षक भी तैनात है। जो
अगर हम बात करें पूरे ताज नगरी में और जो पूरा जो एक माहौल जो बना हुआ है उसको साफ सफाई भरे रखने के लिए, सैनिटाइजेशन करने के लिए किस तरह की जो टीमें बनाई गई हैं और किस तरह से पूरी जो व्यवस्था है वो चलाई जा रही है सर?
इस समय देखिए डोर टू डोर सबसे प्रभावी व्यवस्था है, क्योंकि लोग घरों से नहीं निकल रहे हैं तो सड़क हमारी लगभग जो है साफ़ है। जो डोर टू डोर जो कचरा जो घर का निकल रहा है, जो जो किचन वेस्ट निकल रहा है उसको हम डोर टू डोर को प्रभावी तरीके से लागू किए हुए हैं। हमारी करीब ढाई सौ गाड़ियाँ लगातार निकल रही हैं और डोर टू डोर कचरा उसको लिफ्ट कर ले रही हैं। उसके बाद जो गलियों का जो झाड़ू लग करके जो कचरा आ रहा है वो हम डलाव घरों के माध्यम से उसको सेकेंडरी उठान करके कुबेरपुर ले जा रहे हैं। कुछ बायोलॉजिकल जो मास्क वगैरह हैं उसको हम उसको हम अलग करा रहे हैं और उसका अलग तरह से उसको सैनिटाइज करने का और अलग तरह से जो बायोलॉजिकल वेस्ट है उसमें उसको डाल करके भिजवा रहे हैं। तो इस तरह से सफाई की मुकम्मल व्यवस्था हमारे द्वारा सुनिश्चित की गई है, पूरी टीमें लगी हुई हैं और जितना उनतीस अधिकारी हमने डिप्लॉय किया है जो जोन और सेक्टर बना करके सबको चार चार वार्ड तीन तीन वार्ड दे करके लगातार रोज़ सुबह से शाम तक हम लोग इसकी व्यवस्था देख रहे हैं।
सर, सफाई के साथ साथ अगर हम बात करें पूरे शहर भर में सैनिटाइजेशन की, तो किस तरीके को एंटी लार्वा के लिए जो स्प्रे होते हैं या जो कोरोना आज एक, एक महामारी के रूप में हर किसी के दिल में एक जो डर का माहौल बना हुआ है, हर कोई उससे बचाव भी चाहता है और हर किसी की निगाहें ताजनगरी में मौजूद जो लोग हैं उनकी नगर निगम प्रशासन पर अटकी हुई हैं। तो सर, किस तरीके की जो पूरी व्यवस्था है, जो पूरा स्प्रे की बात है, तो कहाँ कहाँ चल रहा है और किस तरीके से चल रहा है?
देखिए, हमारे पास देख के इस समय चौवालीस ऐसी पिट्ठू वाली मशीनें हैं जो गलियों में जा कर के एंटी लार्वा करती हैं, फॉगिंग करती हैं। उसके अलावा हमारे पास चौदह जो टेंपो माउंटेड हैं, वो स्प्रे मशीनें हैं फॉगिंग के लिए। दो हमारे पास बड़ी मशीनें हैं जो 360 डिग्री पर शावर जो है देती है। उसमें अमिंटा अमिंटा एक बायो एंजाइम है जिसको डाल करके हम उसका सैनिटाइजेशन में उपयोग कर रहे हैं। इसके अलावा हम फायर सर्विसेज फायर सर्विसेज की भी मदद ले रहे हैं। उनसे भी हमने दो गाड़ियाँ ले रखी है जिसमें अमिंटा को हम मिक्स करके पूरे शहर में सैनिटाइजेशन का काम कर रहे हैं। इसके अलावा हमने एक कंट्रोल रूम बना रखा है जिसमें सफाई और सैनिटाइजेशन को ये दो चीज़ें केवल उसमें एड्रेस हो रही हैं। बाकी चीज़ों के लिए अलग अलग कंट्रोल रूम है। ग्रोसरी के लिए अलग है, वेजिटेबल फल के लिए अलग है, दूध के लिए अलग है। इस तरह से अलग अलग अधिकारी तैनात हैं, अलग अलग कंट्रोल रूम्स बनाए गए हैं हर जीन्स के लिए। जिसको जो आवश्यकता है उसको अखबार में हम लोगों ने प्रिंट मीडिया में लगातार प्रसारित कर रहे हैं और सोशल मीडिया के माध्यम से लगातार हम संपर्क में आम जनता के हैं कि जिसको भी जो चीज़ ज़रूरत है वो उस नोडल अफसर को फ़ोन करे और वो उसकी ड्यूटी है कि वहाँ उसके घर तक डोर डिलीवरी करे। तो इस तरह से जो हमारी जो दिन भर में शिकायतें आ रही हैं फॉगिंग की या सफाई की, उसको हम कर रहे हैं। साथ साथ रूटीन जो हमारी जो व्यवस्था है वो पूरी तरह से मुकम्मल तरीके से चल रही है और कहीं भी आप देख रहे होंगे शहर में कहीं भी कूड़े का ढेर आपको नहीं दिखाई पड़ेगा।
अरुण प्रकाश नगराज जी ने साफ कर दिया है कि किसी भी तरह की कोई भी कोर कसर या किसी भी तरह की गुंजाइश साफ सफाई के मामले में ताजनगरी के अंदर नहीं रखी जा रही है और ना ही किसी भी तरह की कोई गुंजाइश रखने की आशंका भी कहीं होगी। उन्होंने साफ कहा है कि जिस किसी व्यक्ति को ज़रूरत है किसी भी चीज़ की, नगर निगम प्रशासन उसके लिए तत्पर खड़ा है, उसके लिए बार-बार लोगों तक मैसेज भी पहुंचाए जा चुके हैं, उसके लिए टीमें गठित कर दी गई हैं, उसके लिए कंट्रोल रूम बनाया गया है और भी कई सारी बातें जो हमेशा होती रहेंगी, जो समस्याएं आती रहेंगी, उसके लिए भी नगर निगम प्रशासन मुस्तैद है और हर एक जंग को लड़ने के लिए तैयार भी है। वीडियो जर्नलिस्ट चंदन सिंह के साथ मैं अनिल चौधरी, एपीएन न्यूज़, आगरा।